नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वैम्पायर हब डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त अनुराग।
दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गए एक नए वीडियो के साथ। इसमें हम बात कर रहे हैं टोटल एट वैकेंसीज के बारे में और आठों वैकेंसीज काफ़ी खास हैं। दोस्तों यहाँ पे बम्पर 5324 पदों पर वैकेंसी आई है और यहाँ पे बिजली विभाग में भी वैकेंसी आई है जिसमें कि सीधी भर्ती हो रही है। दोस्तों इन वैकेंसीज के लिए 10वीं पास, 12वीं पास, ITI, diploma, graduate, PG सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे सैलरी आपको मिल जाती है कम से कम इतना या फिर इससे ज़्यादा ही मिलती है, कम नहीं मिलती है। दोस्तों यहाँ पे आपको फॉर्म फीस बिल्कुल फ्री है, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं कुछ वैकेंसीज के लिए। वहीं आपको यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस भी नहीं चाहिए। दोस्तों आज हम जानेंगे इन्हीं आठ वैकेंसीज के बारे में वन बाय वन, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे पहली वैकेंसी आई है Pune District Court के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे 24 क्लीनर के पद हैं जिसके लिए अनपढ़ अप्लाई करेंगे। बस आपको लिखना और पढ़ना आना चाहिए या फिर अगर आप 10वीं पास हैं तो भी अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे सीधी भर्ती होगी इंटरव्यू बेसिस पे और यहाँ पे सैलरी आपको मिलेगी पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ की। इसके लिए आयु सीमा मांगी गई अठारह से अड़तीस साल तक और इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगा पुणे महाराष्ट्र और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है 15 जून 2021। अप्लाई करने का माध्यम ऑफलाइन है। आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से फिलअप करके इनके एड्रेस पे सेंड करना होगा। दोस्तों इसका कंप्लीट डिटेल का लिंक यहाँ पे शो कर रहा है। दोस्तों आज की दूसरी वैकेंसी आई है Maharashtra Postal Circle के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे 2428 ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर वैकेंसी आई है जिसके लिए 10वीं पास अप्लाई करेंगे और यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड है, मेरिट पे, मतलब है कोई एग्जाम नहीं होगा, कोई इंटरव्यू नहीं होगा। आपने टेंथ में जितने भी परसेंटेज ऑफ मार्क्स लाए हैं उसके परसेंटेज से ही आपको चुना जाएगा। दोस्तों इसके लिए आपको चार घंटे की ड्यूटी के लिए सैलरी मिलती है दस से बारह हज़ार रुपये पर मंथ की और यहाँ पे आयु सीमा मांगी गई अठारह से पैंतालीस साल। इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगी महाराष्ट्र और इसके लिए अप्लाई करने का लास्ट डेट है दस जून 2021। दोस्तों अप्लाई करने का माध्यम ऑनलाइन है और कंप्लीट डिटेल का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों अगली वैकेंसी की बात करें तो अगली वैकेंसी आई है यूपी पुलिस के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे तेरह सौ उनतीस सब इंस्पेक्टर व एएसआई के पोस्ट पर वैकेंसी आई है। इसके लिए कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, बीए, बीकॉम, बीएससी, बीटेक कोई भी अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड है रिटन एग्जाम, पीआईटी, पीएचटी व इंटरव्यू पर। दोस्तों इसके लिए सैलरी आपको मिल जाती है चालीस हज़ार रुपये के अराउंड और इसके लिए आयु सीमा मांगी गई इक्कीस से अट्ठाईस साल के बीच में। जॉब लोकेशन रहेगी लखनऊ उत्तर प्रदेश और इसके लिए अप्लाई करने का लास्ट डेट है पंद्रह जुलाई 2021। अप्लाई करने का माध्यम ऑनलाइन है और इसका कंप्लीट डिटेल का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है।
दोस्तों, अगली वैकेंसी आई है नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे 25 यंग प्रोफेशनल ग्रेजुएट्स की वैकेंसी आई है, जिसके लिए master degree in library science और इंफॉर्मेशन साइंस वाले अप्लाई करेंगे और यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड है रिटन एग्जाम इंटरव्यू पर। इसके लिए सैलरी आपको मिलती है twenty five thousand rupees per month की और आयु सीमा यहाँ पे मांगी गई है अठारह से पैंतीस साल के बीच में। दोस्तों, इसके लिए जॉब लोकेशन रहेगा पूरे भारत में, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है सोलह जून दो हज़ार इक्कीस और अप्लाई करना है ईमेल के थ्रू। दोस्तों, कंप्लीट डिटेल का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों, अगली वैकेंसी की बात करें तो अगली वैकेंसी आई है university college of medical sciences के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे lab technician, lab attendant, scientist B, medical social worker, data entry operator व अन्य पदों पर वैकेंसी आई है। दोस्तों, इसके लिए 10वीं पास, 12वीं पास, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन व पीजी वाले अप्लाई करेंगे और सिलेक्शन बेस्ड होगा रिटन एग्जाम इंटरव्यू पर। यहाँ पे सैलरी आपको मिलती है पंद्रह हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर चौवन हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ की और इसके लिए आयु सीमा मांगी गई अठारह से पच्चीस साल कुछ पोस्ट के लिए, अठारह से अट्ठाईस साल कुछ पोस्ट के लिए, अठारह से तीस साल कुछ पोस्ट के लिए, वहीं अठारह से पैंतीस साल कुछ पोस्ट के लिए। जॉब लोकेशन यहाँ पर रहेगी दिल्ली और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट अठारह जून दो हज़ार इक्कीस और अप्लाई करना है ईमेल के थ्रू ही और कंप्लीट डिटेल का लिंक यहाँ पे दिया है। दोस्तों, अगली वैकेंसी की बात करें तो अगली वैकेंसी आई है नेशनल हेल्थ मिशन एचपी के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे 940 कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पदों पर वैकेंसी आई है, जिसके लिए BSc nursing, post basic BSc nursing plus BPCCH वाले अप्लाई करेंगे। यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड है रिटन एग्जाम इंटरव्यू पर और यहाँ पे सैलरी आपको मिलती है twenty five thousand rupees plus incentive और इसके लिए आपको आयु सीमा अठारह से पैंतालीस साल के बीच में। जॉब लोकेशन रहेगी शिमला, हिमाचल प्रदेश और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है इक्कीस जून दो हज़ार इक्कीस। दोस्तों, अप्लाई करने का माध्यम ऑनलाइन है और इसका कंप्लीट डिटेल का लिंक यहाँ पे दिया है। दोस्तों, अगली वैकेंसी की बात करें तो अगली वैकेंसी आई है सेंट्रल गवर्नमेंट से और ये वैकेंसी आई है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे fitter, turner, machinist, machinist grinder, welder, electronics mechanic, electrician, instrument mechanic, electroplater, refrigeration, AC, draughtsman, mechanical, sheet metal worker, Copa व पसा के पोस्ट हैं। दोस्तों, इसके लिए आठवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास प्लस आईटीआई, एनसीवीटी वाले अप्लाई करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे सैलरी आपको मिलती है एज पर रूल्स और आयु सीमा अठारह से सत्ताईस साल के बीच में जनरल के लिए और यहाँ पे जॉब लोकेशन रहेगी लखनऊ, उत्तर प्रदेश और यहाँ पे अप्लाई करने का डेट है अठारह जून दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट है और अप्लाई करना है ऑनलाइन मोड में। कंप्लीट डिटेल आपको इस लिंक पे क्लिक करके मिल जाएगा, आप अप्लाई वहीं से कर पाओगे। और दोस्तों, आज की लास्ट वैकेंसी आई है बिजली विभाग से, बोली तो महाराष्ट्र इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के डिपार्टमेंट से और यहाँ पे regulatory officer, technical application developer IT व अन्य पदों पर वैकेंसी आई है। इसके लिए डिप्लोमा, बीटेक और बैचलर डिग्री वाले अप्लाई करेंगे, साथ ही एक्सपीरियंस चाहिए होगा सिलेक्शन यहाँ पे बेस्ड है रिटन एग्जाम इंटरव्यू पर और यहाँ पे सैलरी आपको मिलती है पचास हज़ार रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए पर मंथ की। आयु सीमा है यहाँ पे अठारह से चालीस साल के बीच में। जॉब लोकेशन रहेगी मुंबई महाराष्ट्र और इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट है बारह जून। दोस्तों कंप्लीट डिटेल का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों इन आठों वैकेंसीज को अप्लाई करने का लिंक आपको मिल जाएगा पहले कमेंट में, साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, अप्लाई कर दीजिए अपने स्टेट और क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। और दोस्तों अगर कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, फॉर्म फिलअप का वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बोल सकते हैं और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। जय हिंद, वंदे मातरम।